नाजरीन आदाब, आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 18 हिकायत, उर्दू ज़बान की तीसरी किताब का। कोई शिकारी एक तंग मुंह वाले बर्तन में थोड़ी सी मिठाई डालकर चुपके से जंगल में रखाया। एक बंदर ने उसको देखा, पास जो गया तो मिठाई नजर आई। फौरन बर्तन के मुंह में हाथ डाला और मुट्ठी भर के मिठाई निकालनी चाहिए, लेकिन अब निकालने तो क्यों कर निकाले, ना बर्तन का मुंह कुशादा हो सकता है और ना वो बंद मुट्ठी खोलता है। यानी बर्तन का मुंह बहुत छोटा था, वो फैला हुआ नहीं था और उसने मुट्ठी जो भर ली थी वो उसकी वजह से उसमें फंस गया था, निकल नहीं सकता था। उसको ना तमा इजाज़त देती थी, यानी लालच, उसके अंदर लालच थी, ना अकल रहनुमाई करती थी और ना ही वो अकल से कुछ सोच रहा था कि मिठाई से दस्तबरदार हूँ और अपनी जान बचाए। आखिर शिकारी आया और बंदर को गिरफ्त गिरफ्तार कर लिया। बाइनिया ये मिसाल उन लोगों पर सादिक आती है, यानी हूबहू। बाइनिया का मतलब हूबहू सादिक आती है जो माल की मोहब्बत में मुब्तला हो जाते हैं, यहाँ तक कि वो बड़ा सयाद यानी मौत उनको गिरफ्तार कर कर ले जाती है। तो एक ये हिकायत है छोटी सी, उम्मीद है कि समझ में आई होगी। इसके जो अल्फाज मानिए उन्हें देख लेते हैं अब। फ़ौरन उसी वक्त, तमा लालच, रहनुमाई, रास्ता दिखाना, दस्तबरदार होना, छोड़ देना, बाइनिया ठीक उसी तरह, सादिक सच्चा, मुब्तला फंसा हुआ, फर फरेफ्ता, सयाद शिकारी, और क्यों कर किस तरह, गिरफ्तार कैद। तो ये इसके अल्फाज मानी थे, समझ में आ गई होगी हिकायत। हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। शुक्रिया।